पाठ दो, Hamari Sena. उस मुल्क की सरहद को कोई छू नहीं सकता, जिस मुल्क की सरहद की निगेबान है आँखें। वर्ष 1968 में आई फ़िल्म आँखें का यह गीत केवल फ़िल्म को ध्यान में रखकर नहीं लिखा गया था। इसके पीछे का उद्देश्य लोगों को भारत के एक महत्वपूर्ण अंग के बारे में बताना था, जिसे हम भारतीय सेना कहते हैं। कवि साहिर लुधियानवी ने इस गीत से दुनिया को संदेश दिया था कि जब तक भारतीय सेना सीमाओं पर मजबूती के साथ डटी हुई है, तब तक भारत माता के आंचल को शत्रु छू भी नहीं सकता। भारतीय सेना, ये दो शब्द संपूर्ण भारत के गौरव, शौर्य, वीरता और आत्मविश्वास को परिभाषित करते हैं। आज विश्व में भारत तेज़ी से अपना प्रभाव बढ़ा रहा है तो इसके पीछे एक कारण हमारी सशक्त, मज़बूत और निडर भारतीय सेना भी है। भारतीय सेना है, इसलिए हम भारतवासी रात को चैन की नींद सो सकते हैं। भारतीय सेना है, इसलिए देश में शांति और कानून व्यवस्था का सुशासन है। भारतीय सेना है, इसलिए दुश्मन भी हमारे देश की ओर आँख उठाकर देखने से पहले हज़ार बार सोचता है। भारतीय सेना से ही हमें अनुशासन, साहस, ईमानदारी, परिश्रम और निस्वार्थ भाव का संदेश मिलता है। थल सेना, वायु सेना और नौसेना, इन तीनों से मिलकर ही भारत की सशस्त्र सेना का निर्माण होता है। इन तीनों सेनाओं की कमान भारत के राष्ट्रपति के हाथ में होती है। राष्ट्र की रक्षा का कार्यभार मंत्रिमंडल के पास होता है तथा रक्षा मंत्रालय द्वारा इसके लिए उचित रूपरेखा और दिशा निर्देश निर्धारित किए जाते हैं। इन तीनों सेनाओं के साथ साथ भारतीय तट रक्षक बल, भारतीय सीमा सुरक्षा बल, असम राइफल्स, राष्ट्रीय राइफल्स, भारत तिब्बत सीमा सुरक्षा बल आदि भी भारतीय सशस्त्र बलों में सम्मिलित हैं। बच्चों, भारतीय थल सेना कोई 10-20 वर्षों की परिकल्पना नहीं है, बल्कि इसका 100 वर्षों से भी अधिक वर्षों का प्रभावशाली और साहसिक इतिहास रहा है। क्या आप जानते हैं कि ब्रिटिश राज में ही 1 अप्रैल अठारह को भारतीय थल सेना का गठन हो चुका था? इसका प्रमुख कारण भारतीय लोगों का पराक्रम और शौर्य था, जिसका लोहा ब्रिटिश सरकार भी मानती थी। प्रथम व द्वितीय विश्व युद्ध में जब दूसरी सेनाएँ डरकर पीछे हट जाती थीं, भारतीय सेना निडरता के साथ अंत तक लड़ती थी। यही कारण है कि बहुत पहले से ही भारतीय सेना का प्रभुत्व पूरे विश्व में स्थापित हो गया था। भारत के स्वतंत्र होने के बाद 15 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को फील्ड मार्शल के एम करियप्पा ने भारतीय थल सेना का कार्यभार संभाला। तभी से यह दिन सेना दिवस के रूप में मनाया जाता है।
थल सेना के अंतर्गत guard brigade, parachute regiment, Punjab regiment, Madras regiment, Rajputana rifles, Assam regiment, Sikh regiment, Gorkha regiment आदि आती हैं। थल सेना में फ़ील्ड मार्शल के बाद अध्यक्ष का पद जनरल सबसे प्रमुख पद होता है। इसी क्रम में ऊपर से नीचे की ओर lieutenant general, major general, brigadier, colonel, lieutenant colonel, major आदि के पद होते हैं। थल सेना की तरह भारतीय वायुसेना की स्थापना भी आज़ादी से पूर्व 8 अक्टूबर 1932 को हो चुकी थी। इसी दिन भारतीय वायुसेना दिवस मनाया जाता है। उस समय इसे रॉयल इंडियन एयरफोर्स के नाम से जाना जाता था। स्वतंत्रता के बाद रॉयल शब्द को हटाकर इसे इंडियन एयरफोर्स कर दिया गया। पाकिस्तान और चीन के साथ हुए युद्धों में भारतीय वायुसेना ने महत्वपूर्ण योगदान दिया था। कारगिल युद्ध के दौरान वायुसेना के विमानों ने हिमालय में 14 से 18 हज़ार की ऊंचाई पर आक्रमण करके दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए थे। इसके अलावा operation Vijay, operation Meghdoot, operation cactus, operation Pumlai कुछ ऐसे मिशन हैं जिन्हें वायुसेना ने अपने दम पर सफलतापूर्वक संपन्न किया है। वायुसेना में सबसे प्रमुख पद एयर चीफ मार्शल का है। इसके बाद ऊपर से नीचे की ओर air marshal, air vice marshal, air commodore, group captain, wing commander, squadron leader आदि पद आते हैं। वर्तमान समय में वायुसेना के बेड़े में Rafale, Mirage, Sukhoi, Boeing C seventeen, Tejas, Sea Packet, Jaguar, Apache आदि लड़ाकू विमान सम्मिलित हैं। अब बात करते हैं भारतीय सेना के तीसरे महत्वपूर्ण अंग नौसेना की। बच्चों, क्या आप जानते हैं कि भारत में नौसेना की स्थापना लगभग 400 साल पूर्व वर्ष 1613 में ईस्ट इंडिया कंपनी द्वारा की गई थी? उस समय इसका नाम इंडियन मरीन था। बाद में इसे बंबई मरीन कर दिया गया, जो वर्ष 1830 तक रहा। 8 सितंबर 1934 को भारतीय नौसेना अधिनियम पास करके इसे रॉयल इंडियन नेवी नाम दिया गया। स्वतंत्रता के उपरांत इसके नाम के आगे से भी रॉयल शब्द हटाकर इसे इंडियन नेवी कहा जाने लगा। यद्यपि उस समय भारतीय नौसेना कमज़ोर थी, परंतु वर्तमान समय में इसे विश्व की सबसे मज़बूत नौसेनाओं में से एक माना जाता है। इस समय भारतीय नौसेना में विक्रमादित्य, विराट, अरिहंत आदि पोत और पनडुब्बियाँ सम्मिलित हैं, जो पानी में रहते हुए दुश्मनों को ईंट का जवाब पत्थर से दे सकती हैं। चार दिसंबर को भारतीय नौसेना दिवस मनाया जाता है।
भारत की तीनों सेनाओं का मुख्यालय दिल्ली में स्थित है, जहाँ उनका संचालन किया जाता है। सेना में वीरता प्रदर्शित करने वाले सैनिकों को परमवीर चक्र, महावीर चक्र, वीर चक्र, अशोक चक्र, कीर्ति चक्र, शौर्य चक्र आदि दिए जाते हैं। इस समय भारत के पास लगभग 42 लाख सैनिक हैं, जिनमें 13 लाख सक्रिय सैनिक हैं। इस आधार पर अमेरिका, रूस और चीन की सेना के बाद भारत का नंबर आता है, जो पल भर में दुश्मन के दांत खट्टे कर सकती है। बच्चों, सेना का काम सिर्फ़ सीमाओं की रक्षा करना ही नहीं है, बल्कि देश में आपातकालीन परिस्थितियों में भी लोगों की मदद के लिए यह बढ़ चढ़कर काम करती है। चाहे गुजरात में आया विनाशकारी भूकंप हो या केदारनाथ में आई प्राकृतिक आपदा, चाहे कश्मीर में आई बाढ़ हो या अंडमान निकोबार में आई सुनामी, भारतीय सेना ने हमेशा अपने कर्तव्यों से आगे बढ़कर तत्परता के साथ देश की सेवा की है। इनके निस्वार्थ कार्यों का मूल्य चुकाना असंभव है। इनके लिए हम केवल इतना ही कर सकते हैं कि स्वयं पढ़ लिखकर इसका एक हिस्सा बने और देश हित में अपना योग।